तो अगर आपके पास कोई भी Xiaomi, Redmi या फिर Poco की स्मार्टफोन है या फिर कोई और दूसरे ब्रांड की स्मार्टफोन है तो इन दिनों आपने देखा होगा कि बहुत सारे हमें प्रॉब्लम देखने को मिलता है कॉल के दौरान। लाइक अगर आपने किसी को कॉल किया या फिर किसी का कॉल आया तो उस टाइम पे कॉल तो चलता है लेकिन डिस्प्ले के अंदर कोई भी यहाँ पे लाइट नहीं जलता है, जिसके कारण हम कॉल को डिस्कनेक्ट नहीं कर सकते हैं। और भी काफ़ी सारे proximity sensor के रिगार्डिंग इश्यूज हमें देखने को मिलता है। और अगर आपके फ़ोन में बाय डिफ़ॉल्ट Google का dialer है तो ये प्रॉब्लम तो आपने ज़रूर फेस किया ही होगा। एंड इसे आप किस तरह से फिक्स कर सकते हो मैंने काफ़ी समय पहले इस वीडियो के अंदर बात किया हूँ, लेकिन इस वीडियो के अंदर हम एक नया मेथड ट्राई करेंगे। एक्चुअली ये ट्राई नहीं, एकदम टेस्टेड है, तो आप इस मेथड को फॉलो करके आपके स्मार्टफोन में ये जो कॉलिंग के दौरान प्रॉब्लम आ रहा है proximity sensor के रिगार्डिंग, इसे आप फिक्स कर सकते हो टोटली। तो वीडियो को एंड तक देखो एंड सारे स्टेप्स जैसे मैं बताते जाऊंगा एक एक करके फॉलो करो। तो सबसे पहले आपको आना है प्ले स्टोर के अंदर एंड यहाँ पे आपको सिंपली लिख के सर्च करना है राइट dialer, इसे आप लोगों को इंस्टॉल कर लेना है एंड काफ़ी सारे सेटिंग्स है जो आप लोगों को करना है इस dialer के अंदर। तो इंस्टॉल होने के बाद सिंपली इसे ओपन करना है। Then यहाँ पे आपको फर्स्ट टाइम पूछा जाएगा कि आपका डिफ़ॉल्ट dialer, तो आपको यहाँ पे ये dialer मार्क करके सेट एज डिफ़ॉल्ट कर देना है। एंड यहाँ पे आपको सबसे पहले तो इस सेटिंग्स वाले आइकन के ऊपर आना है एंड यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको फाइंड करना है always display incoming calls on full screen, इसे आप लोगों को एनेबल कर देना है। Then यहाँ पे आपको मिस्ड कॉल नोटिफिकेशन दिखेगा, इसे भी आप लोगों को एनेबल कर देना है। नाउ अब आपको यहाँ से बैक करना है एंड ये जो एप्लीकेशन जिसे आपने इंस्टॉल करके रखा है इसके ऊपर आप लोगों को थोड़ा सा प्रेस एंड होल्ड करके ऐप इन्फो के अंदर आना है। Then यहाँ पे आपको सबसे पहले जो ऑटो स्टार्ट है इसे एनेबल करना है, then okay. फिर आप लोगों को ऐप्स परमिशन के अंदर आना है एंड यहाँ पे आपको मेक श्योर कि call logs, contacts, microphone and phone, ये जो चार ऑप्शन है ये आपका अलाउड है। और ये जो remove permission and free up space, इसे आप लोगों को ऑफ कर देना है यहाँ से बैक। एंड यहाँ पर आपको ये जो फुल स्क्रीन मोड दिख रहा है इसे आप लोगों को ऑन कर देना है। Then आप लोगों को यहाँ पे अदर परमिशंस के अंदर आना है। सबसे पहले आप लोगों को ये जो होम स्क्रीन शॉर्टकट है इसे आप लोगों को ऑलवेज अलाउ एंड यहाँ पे आप लोगों को और भी तीन ऑप्शन दिखेगा क्रॉस मार्क, तो सबको आप लोगों को यहाँ पे टैप कर करके ऑलवेज अलाउ कर देना है। तो अभी आपने सब कुछ चीजें कर दिया, अभी आपको फिर से यहाँ से बाहर आना है एंड फिर से आप लोगों को ये dialer ओपन करना है। सो now अभी आपका सारा काम यहाँ से खत्म हो चुका है। अभी आप इस dialer को यूज कर सकते हो एंड आपको अभी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा proximity sensor के रिगार्डिंग। तो I hope आपने सारे स्टेप्स अच्छे से फॉलो कर लिया है। तो इसी बात पे वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। अगर आपके फ़ोन में स्टिल अगर ये प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है तो नीचे मुझे आप कमेंट करके बता सकते हो। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।